तो SUBSCRIBE करिए हमारे चैनल MD Classes को एंड क्लिक करिए बेल आइकॉन पे इम्पोर्टेंट एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एमडी क्लास की यूट्यूब चैनल में। मैथ का जो NTPC का पेपर था उसका एनालिसिस मैं आप सभी के साथ करता हूं डेली। तो मैथ के जो क्वेश्चंस हैं 5 अप्रैल 2016 के पहले शिफ्ट के NTPC के जो पेपर है प्रीवियस ईयर के, उसका आज हम एनालिसिस करने वाले इस वीडियो में। तो काफी महत्वपूर्ण वीडियो होगी, जरूर देखिएगा पूरी की पूरी वीडियो को। क्वेश्चंस किस तरीके से आए थे, क्योंकि सेम इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाने हैं दोबारा। किस तरीके से क्वेश्चन थे, NTPC का लेवल क्या था 2016 का, और किस तरीके से आपको वो क्वेश्चन लगाने हैं, कैसे आप उन क्वेश्चन को बहुत ही आसानी तरीके से लगा सकते हो, उन सभी के बारे में बात करेंगे। ठीक है, लेवल आपका बहुत ज्यादा हाई नहीं आने वाला, मीडियम लेवल रहेगा। क्वेश्चंस ज्यादा आप मात्रा में आएंगे क्वेश्चन, तो आपको उनको कम समय में सॉल्व करना और टाइम बचाना अपना। जैसे चलिए सबसे पहला क्वेश्चन आता है, सिर्फ और सिर्फ हम लोग यहाँ के मैथ के क्वेश्चन देखेंगे, बाकी क्वेश्चन आपको 4 बजे जीएस वाली जो वीडियो आती है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन देखने को मिलता है कि 2 दर्जन किताबों और 16 नोटबुकों को छात्रों में इस प्रकार वितरित किया गया कि एक भी छात्र ना बचे। अब आपसे पूछा गया कि ये बताइए किताबों और नोटबुकों के अधिकतम कितने सेट बनाए जा सकते हैं, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। ठीक है, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे ये समझना है कि हमारे पास लिखा क्या है, 2 दर्जन किताबें लिखा हुआ है। अब 2 दर्जन किताबों का मतलब क्या होता है, 24 किताबें होती हैं कि नहीं होती हैं? बिल्कुल होती हैं। 2 दर्जन किताबों का मतलब क्या हो गया, 24 किताबें और 16 नोटबुक है। इन दोनों को मिला के कितना आपको ऐसा बच्चों में बांटना करना है, उन्हें डिवाइड करना कि एक भी किताब आपके पास ना बचे। तो हम करते क्या है यहाँ पे एचसीएफ ले लेते हैं उनका। क्या करेंगे, एचसीएफ लेंगे। कोई जरूरत नहीं, आप यहाँ पे एचसीएफ लो, ऑप्शन से भी आप आंसर को टिक कर सकते हैं। जैसे कि देखोगे 4, तो 4 भी इन सबका एचसीएफ है। लेकिन एचसीएफ का मतलब क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी हाईएस्ट वो नंबर आपको खोजना है जो इन दोनों से डिवाइड हो जाता हो। 6, तो आप देखोगे छह, छह इनका एचसीएफ नहीं होगा, क्यों? क्योंकि 16 तो कटेगा नहीं। फिर 8 लेंगे तो 8 भी इनका एचसीएफ है, 8 से 24 भी कटता है और 8 से 16 भी कटता है, लेकिन 10 इनका एचसीएफ है नहीं, तो 6 और 10 वैसे ही ऑप्शन से कट हो रहे थे। 4 और 8 में मामला आपका फंस रहा था, लेकिन एचसीएफ का फुल फॉर्म याद रखना मेरे दोस्तों, हाईएस्ट होता है यहाँ पे। ठीक है, तो आपका 8 क्या आ जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर जो आपका सी है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप यहाँ भी देख सकते हो कि थर्ड का C the right answer of this question. आसान से क्वेश्चन था, रिवीजन आपको खाली उस क्वेश्चन करना था जो बहुत बार परीक्षाओं में हमसे पूछा जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, देखते क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, कहता है कि दस हजार रुपए का 10% रेट ऑफ इंटरेस्ट से 3 साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज आपसे पूछा गया, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो याद रख लेना, आपको अगर 3 सालों के लिए बात करेगा तो 33.1% होता है। कैसे निकलता है मैंने पूरा डिटेल्स आपको समझाया हुआ, नीचे आपको वीडियोज के लिंक मिल जाएंगे, आप वहां से जाके उसका पूरा का पूरा डिटेल्स देख सकते हो। तो सीधे हम 10,000 का 33.1% निकाल लेते हैं, तो 3310 रुपये हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी इधर right answer of this question. ठीक है, बेहतरीन क्वेश्चन है, आसान से क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बहुत बार आप ऐसे क्वेश्चन देख चुके हैं और बहुत बार आपने ऐसे क्वेश्चन सॉल्व भी कर लिए विद इन सेकंड में। ठीक है, रैंक लेके आना, बस आपको इतना ध्यान रखना है। इसके लिए जो शेड्यूल बन रहा है वो शेड्यूल जरूर देखिए। सुबह साढ़े छह बजे आपको मिलती है किसकी, करंट अफेयर्स की जो वीडियो वो मिलती है। फिर ग्यारह बजे मैं आपके लिए डेली मैथ्स की वीडियो लेके आता हूँ, वो आपको मिलती है। आपको फिर चार बजे जीएस और जीके की जो वीडियो है वो मिलती है। ये तीन वीडियो तो रेगुलर रहेंगी। इसके बाद रात में हम लोग क्या करेंगे, आपको कोई न्यूज वगैरह आ गई, कोई इंपॉर्टेंट न्यूज आ गई, या फिर RRB JE के जो कुछ क्वेश्चन वगैरह हम लोग को इंपॉर्टेंट मिलते हैं कि यार ये तो आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट आ सकते हैं, उसको लेकर डिस्कशन करेंगे और बहुत सारी चीजें करेंगे। और संडे में आप सभी के लिए एक ऑफर रहेगा सैटरडे संडे में कि वहां पे हम लोग क्या करेंगे, डेढ़ से दो घंटा आपके लिए लेकर आएंगे, जिसमें पूरा का पूरा चैप्टर ही हम लोग कवर कराने होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, एक वस्तु साढ़े बारह परसेंट के लाभ पर बाईस सौ पचास रुपए में बेची गई है, तो लाभ की राशि आपसे पूछा गया कि लाभ की राशि क्या होगी। देखिए बाईस सौ पचास में बेची गई है, लेकिन इस पे लाभ किसे उतना कितना क्या हुआ, बारह परसेंट का हुआ, साढ़े बारह परसेंट का हुआ, लेकिन उसे बेचने पे हुआ ना कि खरीदने पे हुआ। जबकि हमें लाभ या हानि किस पे होती है, खरीदने पे होती है, यानी कि क्रय मूल्य पे होती है, कॉस्ट प्राइस पे होती है। लेकिन यहाँ पे उसने कहा कि आपको सेलिंग प्राइस पे होती है, यानी कि आपको विक्रय मूल्य पे होता है। तो यहाँ पे हम उसका एक सौ बारह बटे पांच करके नहीं लिखेंगे, सौ डिवाइड बाई एक सौ बारह बटे पांच, हम इस तरीके से चीजों को लिखेंगे, ठीक है। क्यों लिखेंगे, क्योंकि उसे बेचने पे हुई है। अगर ये खरीदने पे होती तो हम सीधा लिखते, लेकिन अगर बेचने पे होती तो हम चीजों को उल्टा करके लिखते हैं, तभी जाके हमारा आंसर जो था करेक्ट आता है। और क्यों लिखते हैं इसके लिए भी मैंने आपको पूरा डिटेल से प्रॉफिट एंड लॉस समझाया हुआ है, क्योंकि आपको मैंने पहले बताया कि अगर परसेंटेज प्रॉफिट हमें निकालना है तो हम क्या करते हैं, जितने का हमें प्रॉफिट हुआ है डिवाइड बाय क्रय मूल्य इंटू हंड्रेड लिखते हैं, यानी कि हमें ये यहाँ पे समझ जाता है यार कि क्रय मूल्य पे ही सारी चीजें निकालते हैं। लेकिन अगर ये विक्रय मूल्य होगा तो हम इसे क्या लिखते हैं, अगर ये मान लीजिए विक्रय मूल्य होगा तो हम इसे लिखेंगे विक्रय मूल्य माइनस परसेंटेज। तो वही इसी वजह से यहाँ पे चीजें उल्टी हो जाती है और हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो ऑप्शन वो जो बी है ढाई सौ वो हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कुछ भी नहीं करना है, खाली आप क्या करो आराम से सॉल्व कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम का, बिना किसी परेशानी का। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। जितने भी देखिए इसमें आपके जो क्वेश्चन है, जो डीआई वाले क्वेश्चन है, उसके लिए एक अलग वीडियो आएगी, बहुत ही शानदार वीडियो आपके लिए आएगी, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो होगी जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी, जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है माध्य, मीडियन और मोड वाला, इसकी मैंने एक वीडियो बना रखी है ऑलरेडी, कैसे निकालना है मैं आपको लिंक नीचे दे दूंगा, ठीक है। मीन मीडियन मोड का वो आप जरूर देख लीजिए नीचे लिंक से। फिलहाल इस वीडियो में बात करते हैं कि इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे, ये आपसे मैं बात कर लेता हूँ कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। समझिएगा क्वेश्चन को कैसे तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। क्या कह रहा है, दो कामा दो कामा तीन चार पांच सात आठ, ये आपको दिया हुआ। माध्य निकालना मतलब होता है सभी संख्याओं का जोड़ और बटे जितनी संख्या वो कर दो, साढ़े चार आपका सही आंसर, यानी सभी को जोड़ लो, डिवाइड बाई एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, डिवाइड कर लो आठ से, हमारा आंसर साढ़े चार आ जाएगा, ठीक है। कुछ भी दिक्कत नहीं आनी है, अच्छे से आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या आता है आपके लिए, उसके बारे में बात कर लेते हैं। कह रहा है कि सबसे छोटा कौन है, सबसे छोटा वही होगा जिसके पहले बहुत सारे दशमलव लगे होंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे एक दो तीन नंबर पहले पॉइंट लग रहा है, ठीक है, यहाँ पे पॉइंट लगेगा, यहाँ पे एक दो तीन चार नंबर पहले लगेगा, तो सबसे छोटा कौन हो जाएगा मेरे बच्चों, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, आराम से आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे बिना किसी परेशानी के, बिना किसी प्रॉब्लम का, और तुरंत आपका वहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
एक पुरस्कार की राशि है जिसे पी, क्यू और आर में डिवाइड करना है three inch to five inch to seven के रेशियो में। आर को जो है वो पी से एक हजार रुपये अधिक मिले हैं। आर और पी में जो हमारे हिसाब से डिफरेंस आ रहा है रेशियो में वो कितने का आ रहा है, वो चार रेशियो का आ रहा है। समझिएगा उसने क्या कहा, उसने रुपए में बात किया है कि आर को पी से एक हजार रुपये अधिक मिलते हैं, लेकिन जब यहाँ पे डिफरेंस देखेंगे तो हमारे हिसाब से रेशियो में तो सिर्फ यार चार का रेशियो का डिफरेंस आ रहा है, यानी हमारे हिसाब से चार आ रहा है, लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है वो क्या आ रहा है, एक हजार रुपए का आ रहा है डिफरेंस। तो चार बराबर एक हजार, तो एक बराबर चार दूनी आठ, चार पंच बीस, एक बराबर आपका हो जाएगा ढाई सौ हो जाएगा। तो क्यू को मिला कितना मिल रहा है, क्यू को पांच रेशियो मिल रहा है, एक बराबर है ढाई सौ, तो पांच बराबर एक सौ पच्चीस यानी साढ़े बारह सौ, बारह सौ पचास रुपये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल अच्छा सही और करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था, बिल्कुल आसानी से हम निकाल सकते थे, हमें खाली रेशियो दिया था, रेशियो को डिवाइड करके बड़े आसानी से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। और इसी तरीके से आते हैं हम अपने अगले वाले क्वेश्चन में बात करते हैं, क्वेश्चन हमसे क्या कहता है। पंद्रह परसेंट की छूट के बाद दो पेन जो खरीदा गया वो तीन सौ चालीस रुपए में खरीदा गया। ठीक है, मान लीजिए पेन एक्स रुपए का था, इस पे पंद्रह परसेंट की छूट ली गई, यानी इस पे कितना वैल्यू लिया गया इसका, सिर्फ और सिर्फ पचासी परसेंट वैल्यू लिया गया। और कितने में ये पेन खरीदा गया, तीन सौ चालीस रुपए में। तो क्रय मूल्य पूछा है, मैंने मान लिया भाई क्रय मूल्य तो एक्स रुपए था, एक्स का जो क्रय मूल्य है इस पे फिफ्टीन परसेंट अगर छूट दिया जाएगा, यानी पंद्रह परसेंट अगर छूट दिया जाएगा तो पचासी परसेंट उसकी वैल्यू ली जाएगी। अगर पचासी परसेंट उसकी वैल्यू ली जाएगी तो उसके हिसाब से वो कह रहा है तीन सौ चालीस में उसने खरीदा है। अब काटिए आपको सत्रह से काटो, सत्रह पच्चीस पचासी और सत्रह दूनी चौंतीस, पांच से काटा हमने पांच चौक बीस, एक्स बराबर आपका आ गया सौ का मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाएगा चार सौ। लेकिन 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 इस बात को आपको यहाँ पे समझना कि उसने दो पेन के बारे में बात करी थी और हमसे पूछा प्रत्येक पेन का नहीं एक पेन की वैल्यू आपसे पूछी है। तो अगर दो पेन की वैल्यू चार सौ है तो एक पेन की वैल्यू कितनी होगी, दो सौ होगी। तो कौन सा आंसर सही होगा, थर्ड का ए, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर है सभी को। हमें कुछ भी नहीं करना, हमें क्रय मूल्य पे मान लेंगे कि क्रय मूल्य भैया अगर उसने पंद्रह परसेंट की छूट दिया यानी वो पचासी परसेंट वैल्यू उसका ले रहा था, अगर वो पचासी परसेंट वैल्यू ले रहा था तो उसकी बराबर वैल्यू तो तीन सौ चालीस की, हमने सत्रह से काट दिया, एक्स बराबर हमारा चार सौ आ गया, लेकिन ये दो पेनों के लिए है। उसके बाद हम एक पेनों के लिए आराम से यहाँ पे क्वेश्चन निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में बात करते हैं कि नेक्स्ट हमसे क्वेश्चन क्या कहता है। क्या कहता है क्वेश्चन, एक आयत है जिसके विकर्ण की लंबाई, ये मान लीजिए कोई आयत है, ठीक है, इसका जो विकर्ण है आयत में सबसे पहले तो आप समझिए कि लेंथ और ब्रेथ ये होती हैं, सामने आमने सामने की जो लंबाइयां होती हैं वो इक्वल होती हैं। ठीक है, ये भी आपका ब्रेथ हो गया, ये लेंथ हो गया। क्वेश्चन क्या कह रहा है, विकर्ण की लंबाई और इसका आधा परिमाप जो है वो ग्यारह और तेरह सेंटीमीटर है, यानी विकर्ण की लंबाई वो कह रहा है ग्यारह है और आधा जो क्षेत्रफल है, आधा जो परिमाप है वो तेरह होगा। अगर तेरह आधा परिमाप है तो पूरा परिमाप कितना होगा, छब्बीस होगा। समझिएगा इस बात को, पूरा परिमाप वो कितना होगा, छब्बीस होगा। अगर पूरा परिमाप छब्बीस है तो परिमाप की वैल्यू क्या होती है, टू एल प्लस बी होती है। आपने काटा तो आपको यहां से यह समझ में आया कि यार एल और बी मिला के तेरह हो रहे हैं। मेरी बात को बहुत ध्यान से समझिएगा कि क्या आपसे यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ।
क्वेश्चन बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं करना आपको, खाली समझना क्वेश्चन में किस तरीके से हम लोग यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए क्या कहा क्वेश्चन में कि आपसे कहा क्षेत्रफल बताने को। क्षेत्रफल होता है क्या बच्चों? एल इंटू बी ही तो क्षेत्रफल होता है कि नहीं होता? बिल्कुल क्षेत्रफल होता है। समझ में क्या अभी अभी तक हमें ये समझ में आया कि विकर्ण की लंबाई यानी ये लेंथ आपको उसने 11 दी है और ये एल और बी की जो वैल्यू है दोनों मिला के 13 आ रही है। तो ये बताइए कि विकर्ण की लंबाई होती क्या है? विकर्ण की जो लंबाई होती है वो क्या होती है? यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया। क्या होती है? अंडर रूट में L square plus B square, यही तो विकर्ण की लंबाई होती है। इसी की वैल्यू उसने आपको 11 दिया है। यहाँ ऊपर से अगर आप रूट का साइन हटा दो तो ये आपका 11 का स्क्वायर हो जाएगा, यानी 121 आएगा। समझिएगा, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है, बहुत बेहतरीन तरीके से आपको समझा रहा हूँ, बहुत अच्छी तरीके से समझिएगा कि विकर्ण की लंबाई क्या होती है। अंडर रूट में L square plus B square, यही विकर्ण की लंबाई होती है, जिसकी वैल्यू उसने 11 कहा था। जब हमने ऊपर यहाँ से विकर्ण का साइन हटाया तो ये स्क्वायर हो जाएगा, 121 हो जाएगा। L square plus B square क्या होता है मेरे बच्चों? एल प्लस बी का whole square minus two L B, यही होता है कि नहीं होता है? बोलिए हाँ सर होता है। क्यों? क्योंकि ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है? A square plus B square plus two A B होता है। तो हमने माइनस टू ए बी कर दिया तो वो दोनों कट जाएंगे और क्या बचेगा? L square plus B square. और एल प्लस बी की वैल्यू हमें पता है तेरह, तो तेरह का स्क्वायर क्या होता है? वन सिक्सटी नाइन होता है, तेरह का स्क्वायर, ठीक है। एक सौ एक one six nine minus two L B बराबर आपका क्या हो गया? एक सौ इक्कीस आ गया, ठीक है। इतनी चीजें आपकी आई। आप क्या करो, एक सौ इक्कीस को इधर ले जाओ, टू एल बी को इधर ले आओ, तो वन सिक्स नाइन में से आपने क्या किया, एक सौ इक्कीस माइनस किया, बराबर आपको लिखा टू एल बी। ये माइनस करो, नौ में से एक गया आठ, छह में से दो गया चार, अड़तालीस आया, और एल इंटू बी आपका कितना आ जाएगा? चौबीस आ जाएगा, उसका आधा। तो आंसर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर जो डी है वो सही हो जाएगा। प्रोसेस काफी लंबा था, लेकिन जब खुद सॉल्व करोगे तो विद इन सेकंड आप इसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। भले आपको प्रोसेस यहाँ पे काफी लंबा भले क्यों। तो क्वेश्चन ही आसान सा, किस तरीके से सॉल्व करना आपने इसको देख लिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, उसके बारे में बात कर लेते हैं। क्या कहता है question, X square minus Y square divide by X minus Y. Formula होता है ए स्क्वायर माइनस बी का, क्या होता है? ए प्लस बी और A minus B, divide by आपको क्या लिखा, ए माइनस बी ऑलरेडी उसने दिया हुआ, ये दोनों कट जाएगा, X plus Y option number B यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो कितना आसान क्वेश्चन आ रहा है, कितना आसान सा लेवल आ रहा है, कुछ नहीं आपको करना है। ये देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहा है कि विक्रय मूल्य आपको कहा है चौदह सौ अट्ठावन रुपया है, क्रय मूल्य आपसे कहा कि तेरह सौ पचास रुपया है, तो प्रॉफिट बचाइए। मतलब समझा आपने कि इन्होंने क्या कहा है, इन्होंने कहा कि भैया उन्होंने तेरह सौ पचास रुपये में खरीद के लाया था और वो चौदह सौ अट्ठावन रुपये में बेच रहा है, तो कितने का प्रॉफिट होगा? ये आपका आठ हो गया, जीरो हो गया, एक सौ आठ रुपये का उसे प्रॉफिट हो रहा है। एक सौ आठ का प्रॉफिट हो रहा है कितने पे, तेरह सौ पचास पे। इंटू कर दीजिए आपका हंड्रेड, हंड्रेड आपने किया, एक जीरो से एक जीरो या काट दीजिए, सॉल्व कर दीजिए तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, आठ परसेंट यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
कितना आसान से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, कुछ भी कठिन नहीं है, खाली हमें जाना, पेपर में बैठना है और लगातार वीडियोज को देखना है, ठीक है। दिन में जितनी वीडियोज आ रही हैं सारी सारी वीडियोज को देखिए, सारे के सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएंगे। देखिए ट्रिग्नोमेट्री में आपको कितनी सारी चीजें करा दी है, लेकिन कितना आसान से क्वेश्चन पूछा गया था। ट्वेल्व टेन ए बराबर फाइव, तो टेन ए बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव डिवाइड बाई ट्वेल्व होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। पांच ये बारह नीचे आ जाएगा। और टेन होता क्या, लंब बटे कर्ण, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यही तो आपका टेन होता है। और कॉसेक क्या होता है, कॉसेक होता है साइन का उल्टा, यानी कि हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर होता है, सॉरी लंब बटे आधार होता है ना टेन आपका, तो लंब बटे परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा। और यहाँ पे कॉसेक क्या होता है, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर होता है। तो हमें पता तो चल गया यार परपेंडिकुलर तो पांच है यहाँ पे, यानी नीचे पांच हमारा आएगा, तो नीचे जिसके पांच आएगा वही हम आंसर लगा देंगे। बताइए अगर नीचे जिसके पांच आएगा तो हम क्या वही आंसर लगा देंगे, कुछ और आंसर लगाएंगे? क्योंकि ये क्या कहा आपसे, टेन क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है, लंब बटे आधार होता है, परपेंडिकुलर अपान बेस होता है। तो लंब तो आपका कितना आ जाएगा पांच, लेकिन हाइपोटेन्यूज कितना होगा तेरह। तो यहाँ कोई भी आपको ऑप्शन नहीं दिया, तेरह बटे पांच यहाँ पे सही आंसर होगा, ठीक है, क्योंकि परपेंडिकुलर को पांच दिया। अब आपका हो गया सर तेरह कैसे पता चला, तो बच्चों मैंने आपको बहुत पहले ट्रिपलेट के बारे में समझाया कि पांच बारह तेरह ट्रिपलेट होते हैं। अगर इसमें दो चीजें आपको पता हो तो तीसरी चीज आप बड़ी आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है। उसको आपको समझना पड़ेगा किस तरीके से आप लोग उसको करेंगे क्वेश्चन को और किस तरीके से आपको उसको सॉल्व करना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है ये, देख लेते हैं क्या कहता है क्वेश्चन, फिर अच्छे तरीके से इसको हम समझेंगे कि हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे कर सकते हैं कम से कम समय में। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, पति और पत्नी हर महीने पैंतालीस हजार रुपया और पैंतीस हजार रुपया कमाते हैं। दोनों लोग हर महीने, जो पति है वो पैंतालीस हजार रुपया कमाता है और जो पत्नी है वो पैंतीस हजार रुपया कमाती है। यानी अगर देखा जाए तो दोनों लोग मिला के हस्बैंड प्लस वाइफ मिला के कितना कमा लेते हैं, चार तीन सात एक आठ, यानी अस्सी हजार रुपया वो लोग मिलके कमाते हैं हर महीने, ठीक है। फिर कह रहा है कि वे प्रति माह प्रत्येक के हिस्से में से पांच हजार रुपया अनाथालय के लिए दान कर देते हैं। प्रत्येक के हिस्से में उन्होंने बात किया है, यानी पति भी अपना पांच हजार रुपया निकाल देता है और पत्नी भी अपना पांच हजार रुपया निकाल देती है, यानी वो लोग दस हजार रुपया निकाल देते हैं, ठीक है। दोनों मिला के दस हजार निकाल देते हैं, यानी हर महीने अगर देखा जाएगा तो वो हर महीने सत्तर हजार रुपया कमाते हैं। यदि हम इस दान को निकाल देते हैं तो पति की आय उनकी संयुक्त आय का कितना प्रतिशत है। उसने कहा अगर इस दान को निकाल दें, यानी पति जो है पैंतालीस हजार कमा रहा था, दान को उसने निकाल दिया तो वो कितना कमा रहा है एक हिसाब से देखा जाए तो चालीस हजार। दोनों मिलके चालीस और तीन सत्तर हजार कमा रहे हैं, क्योंकि दोनों ने मिलके दस हजार रुपए दान निकाल दिया। इसका कितना परसेंट है मेरे बच्चों, तो four hundred by seven percent है कि नहीं, सेवन परसेंट है, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। कितना आसान सा क्वेश्चन था, खाली लैंग्वेज समझना था। अगर आपने लैंग्वेज अठारह पाई सेंटीमीटर दिया हुआ है तो आपसे उसने कहा भैया वृत्त का क्षेत्रफल कितना होगा, ये क्वेश्चन आपसे भी से पूछा गया, ठीक है। परिधि उसको दिया गया आपको कि 18 पाई सेंटीमीटर है, क्षेत्रफल आपसे पूछा गया क्षेत्रफल कितना होगा, किस तरीके से हम इस क्वेश्चन को निकाल सकते हैं, आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, समझिएगा हम इस क्वेश्चन को कैसे निकालते हैं।
कोई भी वृत्त की परिधि क्या होती है, टू पाई आर होती है, और आपको उसी की वैल्यू उसने कहा कि ये अट्ठारह पाई के बराबर है। पाई से आप पाई आपने काटा, दो से आपने काटा नौ, आपको ये पता चलेगा कि वृत्त की जो त्रिज्या है वो कितनी है, नौ है। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी कि पाई की वैल्यू हम रखेंगे तो पाई रहने दे, आर स्क्वायर मतलब कि नौ का स्क्वायर और नौ का स्क्वायर कितना होता है, इक्यावन पाई। तो यहाँ पे आपका इक्यावन पाई क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना था, खाली हमें समझना था कि यार जो वृत्त की परिधि होती है उसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर, और वृत्त के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो वहां से हम बड़े आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे बिना किसी प्रॉब्लम का, बिना किसी दिक्कत का, ठीक है। जीएस और जीके का सोल्यूशन आपको मिल ही रहा है, वो भी आप लोग देखते रहिए। मैथ्स के जितने भी क्वेश्चन के सोल्यूशन है वो मैं आपको करा ही रहा हूँ, सभी की सभी चीज़ें आप लोग देखते रहिए, कुछ भी आपको प्रॉब्लम नहीं आनी है, ठीक है। रीजनिंग के भी सोल्यूशन हम लोग जल्दी लेके आने रहे, आपको वो भी प्रॉब्लम जो है खत्म हो जाएगी। ये देखते बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन के बारे में जो है हमारे लिए कोऑर्डिनेट का क्वेश्चन। क्या कहता है समझेंगे इस क्वेश्चन को, फिर सीधे सीधे वैल्यू रखने की क्वेश्चन हमसे बात कर रहा है। क्या कह रहा है, five cos square zero degree, four sine square thirty degree and six cosec square forty five degree की वैल्यू आपसे कहा गया। तो चलिए फाइव कॉस जीरो की वैल्यू आपसे पूछा गया कितनी होती है, तो मैं कहूंगा एक होता है, तो एक का स्क्वायर आपने कर दिया minus four into sine thirty की वैल्यू होती है वन बाई टू, तो वन बाई टू का स्क्वायर है तो हमने कर दिया वन बाई टू का यहाँ पे स्क्वायर। अगला चीज हमसे कहता है सिक्स कॉसेक स्क्वायर थीटा, और कॉसेक क्या होता है, रूट टू होता है, रूट टू का स्क्वायर आपने कर दिया यहाँ पे। ये आपका सिर्फ क्या बनेगा, फाइव बनेगा, minus four into one by two बनेगा, प्लस सिक्स इंटू टू बनेगा, ये क्योंकि रूट टू का स्क्वायर टू बनता है, ये आपने काटा, ठीक है। ये छह दूनी बारह, बारह और पाँच कितना हो सत्रह, सत्रह में से दो जाएगा तो कितना आएगा यहाँ पे, कौन बताएगा यहाँ पे क्या हो रहा है, छह दूनी बारह, बारह और पाँच, बारह पाँच सत्रह माइनस दो आपका यहाँ पे आना चाहिए, तो पंद्रह यहाँ पे सही आंसर आ रहा है। या फिर पाँच में दो माइनस करेंगे तीन, बारह और तीन पंद्रह, तो पंद्रह यहाँ पे फिलहाल तो सही आंसर आ रहा है। तो यहाँ पे डी कह रहा है, सोलह कह रहा है, कुछ दिक्कत हो रहा है क्या देख लीजिएगा। फिलहाल वैल्यू रखना आपको क्लियर आना चाहिए, वैल्यू रख के आप क्वेश्चन को बहुत ही आसानी तरीके से सॉल्व कर पाओगे, कोई दिक्कत आपको नहीं आनी। अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, क्या क्वेश्चन कहता है समझिएगा। एक मोटरसाइकिल एम की गति दूसरी मोटरसाइकिल एल की से दुगनी है, ठीक है। एक मोटरसाइकिल है एम, एक मोटरसाइकिल है एल, ठीक है। जो एम की स्पीड है वो एल से दुगनी है, यानी अगर एल की एक्स हो गई तो एम की स्पीड क्या हो जाएगी हमारी, टू एक्स हो जाएगी, ठीक है। यदि एम 100 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय करता है, एम जो है वो 100 किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय करता है, ठीक है, एक घंटे में तय करता है, स्पीड उसकी कितनी, इतनी, ठीक है। तो आपसे पूछा है एक घंटा पंद्रह मिनट में, सॉरी एक घंटे पंद्रह मिनट तय करता है, तो एल की स्पीड आपसे पूछी गई है कि एल की स्पीड क्या होगी। क्वेश्चन बड़ा ईजी है, सॉल्व करिए, बताइए जल्दी से आप लोग क्या आंसर क्या आएगा। क्या कह रहा है क्वेश्चन, कह रहा है एम की स्पीड और एल की स्पीड आपको यहाँ पे दे दी गई है कि अगर एल वाला एक्स है तो एम वाला है टू एक्स।
जो एम है वो 100 किलोमीटर की दूरी को एक घंटा पंद्रह मिनट में तय करता है। एक घंटा पंद्रह मिनट मतलब क्या होता है, A one plus fifteen upon sixty, पंद्रह मिनट को मैंने घंटे में चेंज कर दिया, एक और चार यानी चार एक कम चार एक पाँच बटे चार घंटे के रूप में टूट गया, ठीक है। हमने क्या निकाल दिया, हमने यहाँ पे फॉर्मूला निकाल दिया कि चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटा समय। यहाँ से अगर देखा जाए तो हमारा चाल कितना था माना था मैंने, टू एक्स माना था, दूरी है सौ किलोमीटर की, समय आपको कितना लग रहा है, पाँच बटे चार लग रहा है, ठीक है। पाँच से काटो पाँच दूनी दस, दो से काटो दो, दो दूनी चार, हमारी जो चाल आ गई वो बी एक्स बराबर की वैल्यू आ गई चालीस, यानी जो चाल होगी इसकी क्या होगी अस्सी होगी, और इसकी क्या होगी चाल चालीस किलोमीटर होगी। तो आपसे पूछा गया है एल की चाल आपसे पूछा गया तो कितनी आ गई, बी की चालीस आ गई, मुझे एक्स की वैल्यू मुझे चालीस पता चल गया था, तो एल की चाल हम यहाँ पे क्या बता देंगे, चालीस किलोमीटर पर आवर बता देंगे। ऑप्शन नंबर बी हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आसान से क्वेश्चन था, इजी से क्वेश्चन था, बहुत आराम से निकाल सकते थे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है मेरे बच्चों, उनहत्तर, छियानवे और एक सौ अड़तीस आपसे कहा कि भैया इनका एचसीएफ बताओ, इनका एचसीएफ क्या आना है। तो देखो हम नौ से काटेंगे कि क्या नौ से छियानवे कट रहा है, बिल्कुल नहीं कट रहा, हम इसे ऐसे ही गलत कर देंगे। छह से काटेंगे तो क्या छह से हमारा ये सिक्सटी नाइन कट रहा है, बिल्कुल नहीं कट रहा, हम इसे ऐसे ही गलत कर देंगे। दो से क्या ये दोनों कट रहे हैं, ये कट हो रहा है दो से, नहीं कट हो रहा तो दो भी गलत हो जाएगा, तो थ्री तो बच रहा है, थ्री हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा, एचसीएफ आ जाएगा। तो एचसीएफ मतलब क्या होता है, जिससे सभी संख्या जो कट जाए वही हमारा एचसीएफ कहलाता है, और वही क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम एचसीएफ के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और आराम से उन्हें हम सॉल्व कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम का। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। नर्सिंग होम में कुल मिला के सत्ताईस नर्सों में से एक ने इस्तीफा दे दिया, यानी अब कुछ मिला के छब्बीस नर्स हैं, ठीक है। यदि रोगी के अनुपात में स्टाफ नर्स जो है वन इस टू थ्री हो, यानी रोगी अगर वन है तो स्टाफ नर्स कितना है, सिक्स है, तो कितने अधिकतम मरीजों को भर्ती कराया जा सकता है, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया है। कितने अधिकतम मरीजों को भर्ती करा सकता है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आराम से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, आपको खाली समझना है। छब्बीस का छह गुना भर्ती हो सकते हैं कि नहीं हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि एक मरीज पे एक नर्स पे एक नर्स जो है वो छह मरीजों को देख रही है, और अभी कितने हैं, छब्बीस लोग हैं, तो छब्बीस और सक्का कितना हो गया, एक सौ छप्पन, यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। उसका छह गुना हम लोग उसको भर सकते हैं, वही आपके क्वेश्चन में कहा गया था, और इसी तरीके से हम लोग उसको सॉल्व करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ सकते हैं। तो लेवल मेरे बच्चों आप लोग देख रहे हो कितना आसान सा लेवल है, कुछ भी आपसे कठिन क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा, सारे के सारे क्वेश्चन कितने ईजी आ रहे हैं, बिल्कुल आसानी से सभी के सभी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, फोर ब्रैकेट में three x minus two, multiply करते चले जाओ क्वेश्चन में, कितना आराम से आप क्वेश्चन ही सॉल्व हो जाएगा, कुछ भी आपको नहीं करना, खाली मल्टीप्लाई करते क्वेश्चन में चले जाओ। कैसे, फोर थ्री जा ट्वेल्व एक्स माइनस फोर टू जा एट बराबर थ्री टू जा सिक्स एक्स प्लस एट टू जा सिक्सटीन, ठीक है। आपने सिक्स एक्स को इधर ले आइए और एट को इधर कर दीजिए, तो ट्वेल्व एक्स में से सिक्स एक्स माइनस होगा, कितना बचेगा सिक्स एक्स, और एटीन सिक्सटीन और एट कितना होगा ट्वेंटी फोर, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी यार, और फोर आ जाएगी। कुछ भी नहीं करना था, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, समझ में आया, खाली मल्टीप्लाई करिए, क्वेश्चन को सॉल्व करिए और विद इन सेकंड आपका आंसर आ जाएगा। कुछ भी नहीं करना, कुछ भी यहाँ पे आपको देखना ही नहीं है कि क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है, तुरंत सॉल्व करिए और तुरंत आंसर ले आइए, कितने जल्दी से आपका आसान यहाँ पे आंसर जो है वो क्लियर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन बात कर लेते हैं।
जेड ने चार साल बाद दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट से सिंपल इंटरेस्ट की दर से इतना रुपया उसने चुकाया, चार साल बाद उसने इतना चुकाया, ठीक है, यानी टोटल अमाउंट उसने उतना दिया है। तो आपसे पूछा कितने रुपया उसने उधार लिया था, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया कि उसने उधार कितना लिया था। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, दस परसेंट है। चार साल बाद उसने कितना चुकाया है, उसने चार साल बाद चुकाया है दस हजार नौ सौ बीस रुपया। तो आपसे पूछा है कि आपसे सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा, सबसे पहले तो आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। मतलब वो हमें क्या कह रहा है, वो हमें अमाउंट की वैल्यू उसने कहा है दस हजार नौ सौ बीस है, और अमाउंट होता क्या है, principal plus R into T. याद रखिएगा अगर हम प्रिंसिपल को सौ मान लेते हैं, इसके बारे में संडे को कभी सेशन लूंगा, आपको दो तीन घंटे पूरे अच्छी तरीके से सारी की सारी चीजें जो मैं अच्छे तरीके से आपको वहां पे समझा दूंगा, ठीक है। तो प्रिंसिपल का हम लोग सौ मानते हैं तो जो अमाउंट होता है वो principal plus R into T होता है कि नहीं होता है, बिल्कुल होता है। तो आर इंटू टी यानी दस इंटू फोर, एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू आपसे उसने कितना कह दिया, दस हजार नौ सौ बीस कह दिया। एक सौ चालीस कैसे आया हमारा, सौ तो हमारा मैंने प्रिंसिपल माना था, और आर इंटू टी करोगे तो आपका एक सौ चालीस यहाँ पे क्या आ जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसी से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और बहुत आराम से हमारा ये क्वेश्चन इससे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अब इसके आगे मेन बात आती है कि अरे सर यहाँ तक तो सॉल्व हो जाएगा, इसके आगे क्या करेंगे हम, यही हमें क्वेश्चन में नहीं समझ में आता कि इसके आगे हम क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। तो मैं कहूँगा भैया एक सौ चालीस की वैल्यू अगर इतनी आई तो एक की वैल्यू आपको कितनी आएगी, एक परसेंट की वैल्यू आपकी आएगी अठहत्तर रुपये एक परसेंट की वैल्यू। और आपसे कहा गया सौ परसेंट की वैल्यू बताओ तो अठहत्तर सौ आएगी आपके पास, सौ परसेंट की वैल्यू बहुत ही आसान तरीके से आ जाएगी, बहुत ईजी तरीके से आएगी, ठीक है। तो अमाउंट की वैल्यू हम क्या लिखते हैं, प्रिंसिपल प्लस एस I लिखते हैं, और प्रिंसिपल प्लस एस I हमें यहीं पे क्वेश्चन ऐसे हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में बात करें सभी से, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कहता है। ये रहा हमारे पास अगला क्वेश्चन, समझिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। A square plus B square बराबर आपसे कहा उसने अस्सी है, दोनों का माइनस करने पे चार आ रहा है, तो ए इंटू बी की वैल्यू कितनी आएगी। क्वेश्चन में खाली आपको ऑप्शन से सॉल्व करिए, क्वेश्चन लगाइए कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। हमने आठ और चार मान लिया, आठ में से चार गया तो चार बचा, साथ ही साथ आठ का स्क्वायर करोगे तो चौसठ, चार का स्क्वायर सोलह, आ गया अस्सी, और आठ इंटू चार कर दो बत्तीस, तो क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा। कुछ भी नहीं करना है यार, तुरंत माइंड क्लिक हो जाएगा। आप सोच ही नहीं सकते यहाँ पर छह और दो नहीं सोच सकते, क्यों? क्योंकि छह का स्क्वायर तो छत्तीस होता है, दो का स्क्वायर चार, तो चालीस हो जाएगा, यानी हमें कुछ बड़ा मानना पड़ेगा। अगर कुछ बड़ा मानना पड़ेगा तो दो दो का इंक्रीज करोगे तो आपके क्लियर हो जाएंगे। क्या आप सात और पाँच सोच रहे तो बिल्कुल नहीं, सात का स्क्वायर उनचास, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, नौ पाँच चौदह, लास्ट में आया चार, हमें तो लास्ट में कितना ला रहा है स्क्वायर के बाद जीरो लाना, तो हम वो भी क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर सकते, वैसे भी ऐसे हम इसको भी सॉल्व करेंगे, ठीक है। मैं इस वीडियो में पूरा कंप्लीट कर दूंगा, उस पिछले वाले मैंने आधा कंप्लीट किया था, यहाँ पे मैं पूरा का पूरा क्वेश्चन जो वो कंप्लीट कर दूंगा मैथ्स के, आप लोग सारे के सारी चीजों को देख लीजिए। क्या कह रहा है, एम एक काम को पांच दिनों में करता है, आर उसी काम को कितने में करता है, बीस दिन में करता है, दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे भैया एलसीएम ले लो, हम सौ भी एलसीएम ले सकते हैं, बीस भी ले सकते हो, पाँच चौक बीस, बीस एक नम बीस, दोनों को मिला के क्षमता है कितनी आ गई, पाँच आ गई, पूरा काम है बीस, क्षमता है पाँच, पाँच चौक बीस, यानी चार दिन में आपके यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अभी मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ इसलिए उतना आपको नहीं समझा रहा हूँ, जब मैं डेली वाले प्रैक्टिस सेट लेके आया करूंगा, जो मॉक वाले लेके आऊंगा, तो आपको मैं और बेहतरीन तरीके से समझाऊंगा, आपको सभी चीजें वहां पे क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। ये क्वेश्चन क्या कहता है, पांच में से चार क्रिकेट खिलाड़ी इतने इतनी पारियां खेल चुके हैं, ठीक है, तेरह, नौ, पाँच और ग्यारह। अगर डेटा सेट का माध्य नौ है, यानी माध्य आपसे उसने कहा नौ है, पांचों खिलाड़ी कितना रन बनाए, तो आपसे पूछा कुल कितना रन बनाए पांचों खिलाड़ी। माध्य मतलब क्या होता है, कुल संख्याओं का योग बटे कुल संख्या, तो संख्या है तो मेरे पास थी चार, मैंने मान लिया पांचवी संख्या एक्स, तो उसमें मैंने एक्स जोड़ा, कुल संख्या हो गई हमारी नीचे बटे पांच मैंने डिवाइड कर दिया, बराबर हो गया नौ। अब पांच का मल्टीप्लाई करो, यहाँ पे आपका पैंतालीस, सॉल्व कर लोगे एक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे सात, ऑप्शन नंबर आपका जो सी है सात वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या मान लिया कि पांच वाला जो वह एक्स है, कुल संख्या पांचवी जाएंगी, वहां से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए, हाँ ये क्या कहता है, विज्ञान और कला के छात्र का अनुपात पांच और तीन है, कुल संख्या है तेरह सौ अट्ठाईस, यानी आठ रेशियो की वैल्यू उसने कहा आपसे तेरह सौ अट्ठाईस है, तो छात्रों की वैल्यू बताओ, आठ एक नौ आठ, पाँच तेरह, आठ सौ चौबत्तीस, बत्तीस, आठ पाँच चालीस, आठ छह अड़तालीस, ठीक है, अड़तालीस और चार बावन, आठ छह अड़तालीस, एक रेशियो वैल्यू एक सौ छियासठ, तो छात्रों की संख्या आपसे पूछा है, तो छात्र कितना है, छात्रों की संख्या पूछा है तो कला के छात्रों की संख्या, कला वाले तीन है, एक सौ छियासठ गुणे तीन, चार सौ अट्ठानवे आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, बिल्कुल वैसे ही आंसर हो जाएगा, कुछ भी नहीं करना है। अगला देखिए, दो गुणे चार की पावर क्यूब, तीन की पावर स्क्वायर डिवाइड बाई तीन गुणे सोलह को लिख सकते हैं चार का स्क्वायर, ठीक है, तीन से एक ये कट गया, चार से एक ये कट गया, कितना बढ़ा, चार दिया बारह, बारह दूनी चौबीस, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो पावर कट करना था, क्वेश्चन हमें फिर भी नहीं आ पाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन बेहद सिंपल होते हैं, हमें सारे के सारे आ जाने चाहिए, ठीक है। तो इस वाले सेट में इतने ही क्वेश्चन थे, सभी के सभी हम लोगों ने क्लियर कर लिए। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर दीजिएगा, और हाँ अगर आप मुझे UNACADEMY प्लस पे ज्वाइन करना चाहते हो, अगर आप चाहते हो वहाँ पे मैं सारी सारी चीज़ आपके लिए क्लियर कर दूँ, सभी चीज़ें आपको मैं अच्छे से समझा दूँ, तो आप वहाँ पर जरूर ज्वाइन करिए, हर एक चीज़ आपकी वहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। Thank you so much for watching videos, thank you so much, please do like and share.
Railway exams में अर्थमेटिक और एडवांस मैथ्स 40 से 50 परसेंट पोर्शंस को कवर करते हैं और इसमें एक अच्छा स्कोर करने के लिए आपके बेसिक्स का क्लियर होना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैंने खुद एसएससी सीजीएल के मैथ्स सेक्शन में 50 out of 50 marks score किया है। मेरे कोर्सेज में आपको बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स और शॉर्ट ट्रिक्स मिलेंगे जिससे आप मैथ के हर एक क्वेश्चन को विद इन सेकंड सॉल्व कर पाओगे। मैं हूं सत्यम गुप्ता और मैं UNACADEMY प्लस पर लाइव पढ़ाता हूं।